हेलो जी एवरीवन, मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। आज Zarshil के kitchen में बनने जा रहा है बहुत ही मज़ेदार रेस्टोरेंट स्टाइल chicken shawarma. बहुत ही मज़े का बनता है और बहुत ही आसानी से मैंने इसे बनाया है। तो देख लेते हैं इसे मैंने कैसे बनाया।
तो मैंने यहाँ पर दो कप मैदा लिया है। अब हम यहाँ पर डालेंगे इसमें एक अंडा, हाफ़ टेबल स्पून डालेंगे ईस्ट और दो टेबल स्पून डाल रहे हैं ऑयल, हाफ़ टेबल स्पून पिसी हुई चीनी, one tablespoon milk powder, one teaspoon नमक और पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके और इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। तो पानी एक साथ ना डालें, थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लें। इसे हम चार से पाँच मिनट तक पंच लगा लगा के गूंद लेंगे। तो देखिए मैंने अच्छा सा डो तैयार कर लिया। अब हम इसे दो घंटे के लिए रख देंगे। अब इतने हम करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस। अब मैंने यहाँ 360 ग्राम बोनलेस चिकन लिया। इसमें डालिए वन फोर्थ कप दही, वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च powder, half teaspoon chilli flakes और टेस्ट के हिसाब से डालेंगे नमक, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून बिना पिसा हुआ ज़ीरा, वन फोर्थ टी स्पून डालेंगे हल्दी और हाफ टी स्पून डालेंगे चाट मसाला पाउडर। दो चम्मच डाल रहे हैं ऑयल। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और हम इसे कवर कर रहे हैं। मैं आधे घंटे के लिए इसे मैरिनेट के लिए रख रही हूँ। आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप ज़्यादा टाइम के लिए रख सकते हैं। अब हम इसे एक तरफ रख देंगे और shawarma के लिए बनाएंगे ताहिनी सॉस।
सकती हैं।
तो ताहिनी सॉस बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक मिक्सी का जार और हाफ कप डालेंगे मेयोनीज़ मेयोनीज़ और दो लहसुन के जवों को मैंने काट कर डाला है। वन टेबल स्पून डाले हैं तेल, वन टीस्पून सफ़ेद सिरका, वन टेबल स्पून डालेंगे लेमन जूस, टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे, वन फोर्थ टी स्पून डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून ऑरिगेनो और वन टेबल स्पून डाला है ऑयल।
वन।
अब इसे अच्छा सा ग्राइंड कर लेंगे। देखें हमारी सॉस तैयार है तो इसे हम एक बोल में निकालेंगे और इसे एक तरफ रख देंगे। अब हम यहाँ पर रख लेंगे एक पैन, क्योंकि हमारा जो चिकन है मैरिनेट हो चुका है और इसे पैन में हम डाल लेंगे। और अब हम गैस को जला देंगे, थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे ताकि मसाले इसमें आ जाएं और हमें इसे दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर ऐसे ही चलाते रहना है। तो दो से तीन मिनट तक मैंने इसे अच्छे से भून लिया। अब हम इसे कवर कर देंगे। कवर करके बारह मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो देखिए चिकन हमारा पक चुका है और अच्छे से ये सॉफ्ट भी हो गया है, देख सकते हैं आप। अब फ्लेम को यहाँ पर हमें बंद कर देना है और इन्हें ठंडा कर लेना है। इतने हम नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। देखें हमारा डो तैयार है। अब इसे ये फर्मेंट हो गया है। इसमें हम पंच लगा लेंगे ताकि इसमें जो एयर है वो निकल जाए। तो देखें हमने पंच लगा लिए। अब हम यहाँ थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और एक बहुत बड़ा सा पेड़ा बना लेंगे पूरे ही डो का और अब हम इसमें से डिवाइड कर लेंगे पेड़े। तो मैं इसे आठ हिस्सों में डिवाइड करूँगी, आठ पेड़े इसके बना रही हूँ। तो देखें अब हमने इसे डिवाइड कर लिया और अब इसको अच्छा से चिकना सा पेड़ा बना लेंगे। तो देखें ऐसे पेड़ा बना लें और बाकी के पेड़े भी हमें ऐसे ही तैयार कर लेने हैं। तो देखें मैंने सारे पेड़ों को तैयार कर लिया। अब इसे ढक के रख देंगे और 10 मिनट के बाद इसे बनाएंगे।
तो 10 मिनट हो चुके हैं, आप देख लेते हैं पेड़े हमारे तैयार हैं। अब चलते हैं बनाने की तरफ। तो अब हम इसे एक लोई तैयार कर लेंगे, चाहे आप हाथ से बढ़ा लें चाहे बेलन से बढ़ा लें। तो अब मैं इसे बेलन से बढ़ा लूँगी। तो इसको मुझे ज़्यादा ना पतला बेलना है और ना ही ज़्यादा मोटा बेलना है। देखें ऐसे बेलना है। बाकी के भी जितने भी ब्रेड हैं हमें ऐसे ही बेल लेने हैं। तो मैंने 10 मिनट के लिए फिर से ढक कर रख देंगे, उसके बाद ही बनाएंगे। तो 10 मिनट के बाद मैंने मीडियम फ्लेम पर तवे को गर्म किया है। अब मैंने इसे डाल दिया। अब दोनों तरफ से हमें पलट पलट कर इसको पकाना है। तो देखें हल्का सा बस इसमें स्पॉट आए और पलट दें इसको, हल्के हल्के सी प्रेस करके इसको हमें पकाना है। ज़्यादा इसमें डार्क स्पॉट नहीं आने चाहिए, हल्के हल्के स्पॉट ही आने चाहिए। तो पलट पलट कर मैंने इसको पका रही हूँ। इसी तरह से आपको भी पकाना है। देखें हमारा पीता ब्रेड बिल्कुल तैयार है।
अब हम इसे
इसे एक रुमाल में रख देंगे और बाकी के पीता ब्रेड्स भी हमें इसी तरह से तैयार कर लेने हैं। तो देखिए सारे पीता ब्रेड्स मैंने तैयार कर लिए। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो मैंने एक प्याज को रिंग्स में काट लिया था और यहाँ डालने हैं नींबू का रस, काली मिर्च और काला नमक। अब इसको अच्छे से मिला देंगे। इस तरह से हमारी सैलड ये तैयार है। अब हम अपने shawarma को असेंबल कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ एक प्लेट रख ली है, उसके नीचे रखा है एक टिश्यू पेपर और फिर रखा है पीता ब्रेड। इस पर लगाई है मैंने चिली गार्लिक सॉस और लगाई है यहाँ तहानी सॉस। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा लगा सकती हैं। और मैंने यहाँ जो टिक्का है वो रख दूँगी और टिक्के की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकती हैं। यहाँ पर हमने अनियन रिंग दिए हैं, फिर से तहानी सॉस लगा दी है और फिर से हमने यहाँ पर गार्लिक सॉस लगा दी है। इस तरह से हमारा shawarma बनकर तैयार है। अब हम इसे कवर कर देंगे और इस टिश्यू पेपर में इसको लपेट देंगे।
इसी तरह से सारे shawarma हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो जी आपको आप रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत नहीं है, घर पर ही बनाएं और बच्चे और अपने बड़ों को खुश कर दें। और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।